नमस्कार, आपने मीराबाई की कथा तो सुनी होगी, जिस तरीके से मीराबाई ने भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के साथ में शादी रचाई थी, वैसा ही एक मामला सामने आया है। ये मामला मथुरा से है। बता दें आपको, श्री कृष्ण कन्हैया की भक्ति में दीवानी एक भागवत वक्ता युवती ने शनिवार को भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के साथ विवाह रचाया है। ये शादी पूरे परिवार ने हर्ष उल्लास के साथ एक वैवाहिक समारोह की तरह आयोजित किया। लगन व सगाई से लेकर सात फेरों तक की सभी रस्में पूरे विधि विधान से पूरी की और लोगों को दावत भी दी गई। बता दें आपको, थाना हाईवे स्थित अमर कॉलोनी निवासी भागवत वक्ता चतुर्भुज भारद्वाज की सबसे छोटी बेटी गुंजन को बचपन से ही भगवान श्री कृष्ण से गहरा लगाव था। बचपन से ही कृष्ण भक्ति में लीन थी। उसकी भक्ति से पूरा परिवार प्रभावित था। गुंजन बड़ी हुई तो उसने भागवत कथा करनी प्रारंभ कर दी। इसके बाद नाते रिश्तेदारों ने चतुर्भुज से अपनी बेटी की शादी किसी अच्छे परिवार में करने को कहा। ये सुनते ही गुंजन ने साफ मना कर दिया। उसने कहा कि वो भगवान श्री कृष्ण को अपने पति के रूप में स्वीकार कर चुकी है, ऐसे में वो किसी भी लड़के से शादी नहीं करेगी। उसकी शादी कृष्ण कन्हैया से ही होगी। शुरुआत में तो परिवार के लोगों ने गुंजन की इस बात का विरोध भी किया, लेकिन वो अपनी जिद पर अड़ी रही। गुंजन ने यहाँ तक कह दिया कि यदि उससे जबरन शादी करवाई किसी लड़के से तो वो डोली की जगह अर्थी में जाएगी। बेटी की जिद के आगे उसके पिता को भी नतमस्तक होना पड़ा। बता दें आपको, शनिवार को हंसराज कॉलोनी में बाकायदा शादी समारोह का आयोजन किया गया। समारोह से पूर्व लगन व सगाई की पूरी रस्में निभाई गई। यही नहीं, पंडित का भी इंतजाम किया गया। लगभग 300 लोगों को विवाह समारोह की दावत में आमंत्रित किया गया। भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा के साथ बाकायदा वरमाला का कार्यक्रम पूरा हुआ। उसके बाद वे पूरे विधि विधान से सात फेरों की रस्में पूरी गई की गई। गुंजन के माता पिता ने उसका कन्यादान भी किया। विवाह समारोह के बाद गुंजन ने बताया कि वह बहुत ज़्यादा खुश है, वह भाग्यशाली है कि उसे वर के रूप में उन्हें भगवान श्री कृष्ण मिले हैं। गुंजन के पिता ने भी कहा है कि वे बहुत भाग्यशाली है कि ऐसी कन्या ने उनके घर में जन्म लिया जिसने भगवान श्री कृष्ण को वर के रूप में चुना। बड़ी अपडेट, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें। जय हिंद, जय भारत।